फस्बाइट की खबरी लगातार देखने के लिए हमारे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब करें और पैल आइकॉन को दबाएं इस खबर के प्राय जग है जैना ज्वेलर्स आबुलेन मेरट नमस्कार मैं हुरवी शर्मावर आप देख रहे हैं फस्बाइट.tv पिसले कुछ अंत्राल में अधिवक्ताव पर हो रहे हमले वे हत्याव को यूपी बार कॉंसिल ने बेहत गंभीरता से लिया है कॉंसिल ने साब कहा है कि यदि इन घटनाव पर समय रहते अंकुष नहीं लगा तो न्याईक प्रिक्रिया ठब करने के लिए उन्हें बाध्य होना पड़ेगा मेरट में तीन दिन पहले हुए अधिवक्ता मुकेश शर्मा हत्यकांड पर मेरट वे जिलाबार एसोशियेशन ने आज आमसभव लाई है इस बैठक में अधिवक्ताओं का यह मान था कि पुलिस प्रशाशन अपराधियों को बराबर सुरक्षा प्रदान कर रहा है जबकि अधिवक्ताओं को मांगने पर भी सुरक्षा नहीं दी जा रही है मुकेश शर्मा को अपनी हत्या का बराबर अंदेशा था और वेह सुरक्षा के लगातार मांग भी करते आ रहे थे लेकिन उन्हें सुरक्षा नहीं दी गई जिस कारण हत्यारे हत्या को बेहत असानी से अंजाम देकर फरार हो गई इस बीच पुलिस ने हत्या रोपे नासिर फैजल वे नरान पर दसदस अजार रोपे का इनाम भी गोशित कर दिया है बता दें मुकेश शर्मा के उस वक्त गोली मार कर हत्या कर दी गई थी जब वह खाना खाकर टहलने के लिए घर से निकले ही थे पुलिस ने 24 घंटे में नामजद लोगों को गरपतार कर इस हत्या कंड का खुलाशा कर दिया था अधिवक्ताओं को कहना है कि यह पुलिस के लिए बेहत आसान होता है जब किसी भी हत्या में परीजनों द्वारा कुछ लोगों को नामजद कर दिया जाता है पुलिस बिना जांच परताल किये इन लोगों के गरपतार कर लेती है इस केस में भी ऐसा ही हुआ है असली हत्यारों तक पहुँचने की बज़ाए पुलिस ने घर के लोगों को ही जेल बेज दिया जबकि परीजनों का कहना है कि केस सही खुला है लेकिन चेतन भी इस हत्या में शामिल था वहीं पुलिस का कहना है कि चेतन के खिलाब अभी तक पुलिस को ऐसा कोई सबूत नहीं मिला है जिससे उसे इस हत्यागण में शामिल पाया जाए कोकलपूर निवासी नासिर की जरूर सरक्रमी से तलास की जा रही है। इस पीच यूपी बार कॉंसिल ने मुख्य मंत्री अधितिनाथ योगी को भेचे पत्र में कहा है कि यदि अधिवक्ताओं को अपराधी इसी तरहे निशाने पर लाते रहेंगे तो उन्हें नियाइक प्रिक्रिया ठप करने के लिए बाध्य होना पड़ेगा और इसके समस्त जवाब देही सरकार की होगी। कॉंसिल अध्यक्स हरिस अंकर सिंग ने कहा है कि पिस्टे छे माह में जितने भी अधिवक्ता मारे गए हैं उनके परीजनों को 25-25 लाक रुपे आर्थिक मदद वे परीजन को सरकारी नौकरी दी जाया इस बीच आज मेरेट और जिला बार एशोशेशन की आमसभा में मुकेश शर्मा हत्यकान पर रोच जताया गया अधिवक्ताव ने एक सुर में कहा कि यदि अधिवक्ताव पर आए दिन हो रहे हमले वे हत्य जैसी संगीन घटनाव पर प्रशाशन रोक नहीं लगा पाया त इस बीच आज करेंगे कि जो अधिवक्ता का अरिवार है उसको अंदान के रोप में 50 लाग की धन राशी उसके परिवार को दीजाए उसके परिवार को एक व्यक्ती को नोकरी दीजाए चुकि अधिवक्ता समाज के पास में कोई सरकारी पैसा नहीं होता उसको पैंसन कोई नहीं मिलती उसका कोई फंड नहीं होता उसके बच्चे उसकी हत्या के बाद में सड़क पर आ जाते हैं, तो ये मांग खास तोर से हम ये कर रहे हैं, जो तेभी ये तीन पिडित परिवार हैं, इनकी सुरक्षा की जाए, जिसको इनको धमकिना मिले, और एक हमने इब मांग की है कि सभी मामलों में जो कल्पिरिट हैं, एक्चॉल में दोशी हैं, उनको भीजा जाए और किसी निर्दोस को उन मामलों में ने भीजा जाए, ये हमारा मुख मुद्धा आज था, जिसमें हम माननी है मुख मंत्री जी को जिलादिकारी महोदे के माध्यम से एक ग्यापन दे रहे हैं इनी मांगों को लेकर और एक यही ग्यापन हम इस पीज वरिष्ट पुलिस अधिक साहनी ने पता है कि पुलिस ने इस हत्यकांड को बेहत गंभीरता से लिया है आज मेरटबार के लोग आये थे और उनका ये काहना था कि जो पीडित परिवार है उसकी सुरच्छा के संबंद में कोई कारवाई की जाया और इसके साथ ही जो परार अभ्यूक्त है उनकी जल्दी गिरफतारी हो जाया साथ ही जो लोग जेल में गया है उसमें अगर कोई गलत गया हो परज़ान चुके परिशान थे और किसी का नाम उन्होंने गलत लिखवा दिया हो तो उसकी भी एविडंस के आधार पर समीच्छा कर ली जाए पूरी बाते इनके सुनी गई है पीडित परिवार जो है घर पे दो कास्टिवल उसकी सुरच्छा के लिए लिए और बाकी जो अभी आधार पर जो सही है वही भीचना की जाएगी ना किसी को इसमें छोड़ा जाएगा गलत और ना किसी को गलत पकड़ा जाएगा हत्यागांड का मोटी प्रापार्टी डिस्प्यूट था जो निकल कर सामने आया और वकील साफ का जो भतीजा है वो इसमें मुख्य अभ्यूत था वो खिचने कई चीजें एक्सेप्ट भी की है और उनके भतीजे ने ही अपने चाजा का वकील साफ का वर्डर कराया बहुत पुलिस ने हत्या रूपी नासिर फैजल वे नाराण पर दस दस हजार रूपे का इनाम भी कोशित कर दिया है जल्द ही इन बाके आरूपियों को भी गिरफ्तार कर लिया जाएगा इस खबर में आज के लिए बस इतना ही बनी रहेगी हमारी नज़र देखते रहे ये झाल झाल